नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम के तहत किस प्रकार लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा मनमानी कर ससमय सूचना नहीं देते हैं, न ही ससमय आवेदन को सही लोक सूचना पदाधिकारी के यहाँ स्थानांतरित करते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप भी भ्रष्टाचार के खिलाफ आसानी से rti का प्रयोग कर सकें। तथा इसे एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके और वे rti का प्रयोग कर हो रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ आसानी से लड़ सके। चलिए, मैं आज आप लोगों को दिखा रहा हूँ बिहार सरकार के गृह विभाग के लोक सूचना पदाधिकारी नोडल ऑफिसर आरक्षी शाखा बिहार पटना द्वारा ससमय आवेदन को स्थानांतरित नहीं किया गया। मैंने एक ऑनलाइन आवेदन किया था जिसे स्थानांतरित करने हेतु पाँच दिनों के अंदर नियम है धारा छः तीन के तहत, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा जानबूझकर यह विलंब की जाती है जिससे आवेदक को सही सूचना ससमय न मिल सके। तो यह मुझे देखिए कब मिला है, आप लोग पूरी तरह देखें। बिहार सरकार गृह विभाग आरक्षी शाखा प्रपत्र अंगों अन्य प्राधिकार से संबंधित आवेदन का हस्तांतरण। प्रेषक हैं लोक सूचना पदाधिकारी का नाम है नोडल गृह विभाग आरक्षी शाखा बिहार पटना, सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी पुलिस महानिर्देशक कार्यालय बिहार पटना को स्थानांतरित किया गया है। लेकिन कब किया गया और मैंने कब सूचना मांगी थी, आप लोग डेट का ध्यान रखेंगे। महाशय श्री प्रवीण कुमार शर्मा का ऑनलाइन आवेदन दिनांक एक दस दो हज़ार बाईस, ध्यान रखेंगे मैंने ऑनलाइन एक दस दो हज़ार बाईस को ही करवाई थी, जिसे अधिकतम पाँच दिनों के अंदर इसे स्थानांतरित कर देना चाहिए था सक्षम प्राधिकार के यहाँ, लेकिन ऑनलाइन आवेदन करने के बावजूद, online rti करने के बावजूद उन्होंने आईडी संख्या 348 दिया है दिनांक आठ ग्यारह दो हज़ार बाईस, जबकि rti एक्ट के तहत 30 दिनों के अंदर जो है सूचना उपलब्ध करवा देनी चाहिए थी, लेकिन एक माह आठ दिन पर मुझे आईडी ही मात्र दिया गया है कि आपका सूचना हेतु संबंधित क्षेत्राधिकार को स्थानांतरित कर दिया गया है।
इसके साथ निम्नलिखित कारणों से संलग्न किया जाता है। वांछित सूचनाएं इस विभाग कार्यालय के क्षेत्राधिकार में नहीं पड़ता है, चूँकि यह आपके विभाग कार्यालय के क्षेत्राधिकार में अधिकार में है, तो ऐसे आवश्यक कार्यार्थ आपको स्थानांतरित किया जाता है। ये लोक सूचना पदाधिकारी जो है पुलिस महानिदेशक को एक माह आठ दिन बाद यह आवेदन हस्तांतरित किए हैं, जबकि लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा यदि गलत जगह गलत कार्यालय में आवेदन चला जाता है तो rti एक्ट की धारा छः तीन के तहत उसे पाँच दिनों के अंदर ही स्थानांतरित करने का नियम है और अधिकतम तीस दिन प्लस पाँच दिन पैंतीस दिनों के अंदर वह सूचना उपलब्ध करवा देनी चाहिए थी, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा ससमय कार्रवाई नहीं की जाती है, जिससे भ्रष्टाचार बढ़ता जा रहा है और आवेदक को बहुत अधिक परेशानी का सामना करना पड़ता है। आशा है आप लोग अच्छी तरह समझ रहे हैं कि किस प्रकार बिहार में भ्रष्टाचार व्याप्त होता जा रहा है। गृह विभाग एक ऐसा विभाग है जिसमें शीघ्र कार्रवाई होनी चाहिए थी, यहाँ तक कि जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएं मात्र 48 घंटे में देने का नियम है, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा rti एक्ट का ससमय पालन नहीं किया जाता है। इतने बड़े बड़े अधिकारी होकर भी ये कोई ससमय सूचना ना तो देना चाहते हैं, ना सही सूचना प्रकाशित होने देना चाहते हैं, जिससे भ्रष्टाचार का खुलासा हो सके। जय हिंद।